C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय 10, Prayogik Jyamiti, पृष्ठ 215 है। Prashnawali 10.2। 1। Tribhuj एक्स वाई जेड की रचना कीजिए जिसमें एक्स वाई बराबर 4.5 सेंटीमीटर, वाई जेड बराबर 5 सेंटीमीटर और जेड एक्स बराबर 6 सेंटीमीटर है। 2। 5.5 सेंटीमीटर भुजा वाले एक समबाहु Tribhuj की रचना कीजिए। 3। Tribhuj पी क्यू आर की रचना कीजिए जिसमें पी क्यू बराबर 4 सेंटीमीटर, क्यू आर बराबर 3.5 सेंटीमीटर और पी आर बराबर 4 सेंटीमीटर है। यह किस प्रकार का Tribhuj है? 4। ए बी सी की रचना कीजिए ताकि ए बी बराबर 2.5 सेंटीमीटर, बी सी बराबर 6 सेंटीमीटर और ए सी बराबर 6.5 सेंटीमीटर हो। कोण बी को मापिए। 10.5। एक Tribhuj की रचना जब दो भुजाओं की लंबाइयां और उनके बीच के कोण की माप दी हो। SAS Kasauti. यहाँ हमें दो भुजाएं और उनके बीच का कोण दिया हुआ है। पहले हम एक रफ आकृति खींचते हैं और फिर दिए हुए रेखाखंडों में से एक रेखाखंड खींचते हैं। इसके बाद अन्य चरणों का अनुसरण किया जाता है। उदाहरण 2 देखिए। उदाहरण 2, एक Tribhuj पी क्यू आर की रचना कीजिए जब दिया है कि पी क्यू बराबर 3 सेंटीमीटर, क्यू आर बराबर 5.5 सेंटीमीटर और कोण पी क्यू आर बराबर 60 डिग्री है। यहाँ इस Tribhuj की रफ आकृति दी गई है। हल। चरण 1, पहले हम दी हुई मापों के अनुसार एक रफ आकृति खींचते हैं। इससे हमें रचना की प्रक्रिया निर्धारित करने में सहायता मिलेगी। आकृति 10.51। यहाँ एक रफ आकृति दी गई है जिसमें Tribhuj पी क्यू आर के माप हैं पी क्यू बराबर 3 सेंटीमीटर, क्यू आर बराबर 5.5 सेंटीमीटर और कोण क्यू बराबर 60 डिग्री है। चरण 2, 5.5 सेंटीमीटर लंबाई का एक रेखाखंड क्यू आर खींचिए। आकृति 10.52।
चरण तीन, Q पर किरण QX खींचिए जो QR के साथ 60 डिग्री का कोण बनाए। बिंदु P कोण की इसी किरण पर कहीं स्थित होगा। आकृति दस दशमलव पाँच तीन। चरण चार, P को निश्चित करने के लिए दूरी QP दी हुई है। Q को केंद्र मानकर तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाली एक चाप खींचिए। यह QX को बिंदु P पर काटता है। आकृति दस दशमलव पाँच चार। पृष्ठ दो सौ सोलह। चरण पाँच, PR को जोड़िए। इस प्रकार Tribhuj PQR प्राप्त हो जाता है। आकृति दस दशमलव पाँच पाँच। यहाँ आकृति दस दशमलव पाँच एक से पाँच तक दी गई है। इन्हें कीजिए। आइए अब एक अन्य Tribhuj ABC की रचना करें ताकि AB बराबर तीन सेंटीमीटर, BC बराबर छह दशमलव पाँच सेंटीमीटर और कोण ABC बराबर साठ डिग्री हो। इस Tribhuj ABC को काटकर Tribhuj PQR पर रखिए। हम क्या देखते हैं? हम देखते हैं कि Tribhuj ABC पूर्णतया Tribhuj PQR के साथ संपाती हो जाता है, अर्थात उसे ढक लेता है। इस प्रकार यदि एक Tribhuj की दो भुजाएँ और उनके मध्य स्थित यानी बीच का कोण एक अन्य Tribhuj की संगत भुजाओं और उनके मध्य स्थित कोण के बराबर हों तो दोनों Tribhuj सर्वांग सम होते हैं। यह SAS सर्वांग समता नियम या कसौटी है, जिसे हम पिछले अध्याय में पढ़ चुके हैं। ध्यान दीजिए कि दोनों त्रिभुजों की रचना दी हुई दो भुजाओं और उनके मध्य स्थित यानी बीच के कोण द्वारा की गई है। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। उपरोक्त रचना में दो भुजाओं की लंबाइयाँ और एक कोण का माप दिया हुआ था। अब निम्नलिखित समस्या का अध्ययन कीजिए। एक Tribhuj ABC में यदि AB बराबर तीन सेंटीमीटर, AC बराबर पाँच सेंटीमीटर और कोण C बराबर तीस डिग्री है, तो क्या हम इस Tribhuj की रचना कर सकते हैं? हम AC बराबर पाँच सेंटीमीटर खींचकर कोण C बराबर तीस डिग्री खींच सकते हैं। कोण C की एक भुजा CA है। बिंदु B को इस कोण C की दूसरी भुजा पर स्थित होना चाहिए, परंतु ध्यान दीजिए कि बिंदु B को एक अद्वितीय रूप से निर्धारित नहीं किया जा सकता है। अतः Tribhuj ABC की रचना करने के लिए दिए हुए आंकड़े पर्याप्त नहीं हैं।
अब Tribhuj ABC की रचना करने का प्रयत्न कीजिए जब AB बराबर तीन सेंटीमीटर, AC बराबर पाँच सेंटीमीटर और कोण B बराबर तीस डिग्री है। हम क्या प्रेक्षित करते हैं? पुनः Tribhuj ABC की रचना अद्वितीय रूप से नहीं की जा सकती है। इस प्रकार हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि एक अद्वितीय Tribhuj की रचना तभी की जा सकती है जब उसकी दो भुजाओं की लंबाइयाँ और उनके मध्य स्थित यानी बीच के कोण का माप दिया हुआ हो। पृष्ठ 217 है। Prashnawali 10.3। एक, Tribhuj DEF की रचना कीजिए ताकि DE बराबर पाँच सेंटीमीटर, DF बराबर तीन सेंटीमीटर और M कोण EDF बराबर 90 डिग्री हो। दो, एक समद्विबाहु Tribhuj की रचना कीजिए जिसकी प्रत्येक समान भुजा की लंबाई 6.5 सेंटीमीटर हो और उनके बीच का कोण 110 डिग्री का हो। तीन, BC बराबर 7.5 सेंटीमीटर और AC बराबर 5 सेंटीमीटर और M कोण C बराबर 60 डिग्री वाले Tribhuj ABC की रचना कीजिए। 10.6। एक Tribhuj की रचना जब उसके दो कोणों के माप और इन कोणों के बीच की भुजा की लंबाई दी हो। ASA Kasauti. जैसा पहले किया था, एक रफ आकृति खींचिए। अब दिया हुआ रेखाखंड खींचिए। दोनों अंत बिंदुओं पर कोण बनाइए। उदाहरण तीन देखिए। उदाहरण तीन, Tribhuj XYZ की रचना कीजिए। यदि XY बराबर 6 सेंटीमीटर, M कोण ZXY बराबर 30 डिग्री और M कोण XYZ बराबर 100 डिग्री है। हल। चरण एक, वास्तविक रचना से पहले हम इस पर अंकित मापों के अनुसार एक रफ आकृति खींचते हैं। इससे कुछ अनुमान लग जाता है कि कैसे रचना की जाए। आकृति 10.61। यहाँ एक रफ आकृति दी गई है जिसमें Tribhuj XYZ के माप हैं XY बराबर 6 सेंटीमीटर, कोण X बराबर 30 डिग्री और कोण Y बराबर 100 डिग्री है। चरण दो, 6 सेंटीमीटर लंबाई का रेखाखंड XY खींचिए। आकृति 10.62।
चरण तीन, X पर एक किरण XP खींचिए जो XY से 30 डिग्री का कोण बनाए। दिए हुए प्रतिबंध के अनुसार बिंदु Z किरण XP पर कहीं स्थित होना चाहिए। आकृति दस दशमलव छह तीन। चरण चार, Y पर एक किरण YQ खींचिए जो YX से 100 डिग्री का कोण बनाए। दिए हुए प्रतिबंध के अनुसार Z किरण YQ पर भी अवश्य स्थित होना चाहिए। आकृति दस दशमलव छह चार। पृष्ठ दो सौ अठारह। चरण पाँच, Z को दोनों किरणों XP और YQ पर स्थित होना चाहिए। अतः इन दोनों किरणों का प्रतिच्छेद बिंदु ही Z है। अब Tribhuj XYZ पूरा बन जाता है। आकृति दस दशमलव छह पाँच। यहाँ आकृति दस दशमलव छह एक से पाँच तक एक साथ दर्शाई गई है। इन्हें कीजिए। अब एक अन्य Tribhuj LMN खींचिए जिसमें M कोण NLM बराबर 30 डिग्री, LM बराबर 6 सेंटीमीटर और M कोण NML बराबर 100 डिग्री हो। इस Tribhuj LMN को काटकर Tribhuj XYZ पर रखिए। हम देखते हैं कि Tribhuj LMN Tribhuj XYZ के साथ पूर्णतया संपाती हो जाता है। इस प्रकार यदि एक Tribhuj के दो कोण और उनके मध्य स्थित भुजा दूसरे Tribhuj के संगत दो कोणों और उनके मध्य स्थित भुजा के बराबर हो तो दोनों Tribhuj सर्वांग सम होते हैं। यह ASA सर्वांग समता नियम या कसौटी है जिसे आप पिछले अध्याय में पढ़ चुके हैं। ध्यान दीजिए कि यहाँ दो त्रिभुजों की रचना की गई है जब दो कोण और उनके मध्य स्थित भुजा दी गई है। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। उपरोक्त उदाहरण में एक भुजा की लंबाई और दो कोणों के माप दिए गए थे। अब निम्नलिखित समस्या का अध्ययन कीजिए। Tribhuj ABC में यदि AC बराबर सात सेंटीमीटर, M कोण A बराबर साठ डिग्री और M कोण B बराबर पचास डिग्री है, तो क्या आप Tribhuj की रचना कर सकते हैं? Tribhuj का कोण योग गुण आपकी सहायता कर सकता है।
Prashnawali 10.4। एक, Tribhuj ABC की रचना कीजिए जब M कोण A बराबर 60 डिग्री, M कोण B बराबर 30 डिग्री और AB बराबर 5.8 सेंटीमीटर दिया है। दो, Tribhuj PQR की रचना कीजिए यदि PQ बराबर 5 सेंटीमीटर, M कोण PQR बराबर 105 डिग्री और M कोण QRP बराबर 40 डिग्री दिया है। संकेत, Tribhuj के कोण योग गुण को याद कीजिए। तीन, जांच कीजिए कि आप Tribhuj DEF की रचना कर सकते हैं या नहीं। यदि EF बराबर 7.2 सेंटीमीटर, M कोण E बराबर 110 डिग्री और M कोण F बराबर 80 डिग्री है। अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। पृष्ठ 219। 10.7। एक समकोण Tribhuj की रचना जब उसके एक पाद यानी भुजा और कर्ण की लंबाइयां दी हुई हों। RHS Kasauti. यहाँ रफ आकृति बनाना सरल है। अब दी हुई भुजा के अनुसार एक Rekha खंड खींचिए। इसके एक अंतः बिंदु पर एक समकोण बनाइए। Tribhuj की दी हुई लंबाइयों की भुजा और कर्ण खींचने के लिए परकार का प्रयोग कीजिए। Tribhuj को पूरा कीजिए। निम्नलिखित उदाहरण पर विचार कीजिए। उदाहरण चार, Tribhuj LMN की रचना कीजिए जिसका कोण LMN समकोण है तथा दिया है कि LN बराबर 5 सेंटीमीटर और MN बराबर 3 सेंटीमीटर है। हल। चरण एक, एक रफ आकृति खींचिए और उस पर दिए हुए माप को अंकित कीजिए। समकोण अंकित करना याद रखिए। आकृति 10.71। यहाँ एक रफ आकृति दी गई है जिसमें Tribhuj LMN एक समकोण Tribhuj है और इसके माप हैं MN बराबर 3 सेंटीमीटर, LN बराबर 5 सेंटीमीटर और कोण M बराबर 90 डिग्री। चरण दो, 3 सेंटीमीटर लंबाई का रेखाखंड MN खींचिए। आकृति 10.72। चरण तीन, M पर MX MN के लंबवत खींचिए। L इसी लंब पर कहीं स्थित होना चाहिए। आकृति 10.73।
चरण चार, एन को केंद्र मानकर 5 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक चाप खींचिए। एल इसी चाप पर स्थित होना चाहिए क्योंकि यह एन से 5 सेंटीमीटर की दूरी पर है। आकृति दस दशमलव सात चार। चरण पाँच, एल को लंब Rekha एम एक्स पर और केंद्र एन वाले चाप पर स्थित होना चाहिए। एल इन दोनों का प्रतिच्छेद बिंदु होगा। एल एन को जोड़िए। अब Tribhuj एल एम एन प्राप्त हो जाता है। आकृति दस दशमलव सात पाँच। यहाँ आकृति दस दशमलव सात एक से पाँच एक साथ दिखाई गई है। पृष्ठ दो सौ बीस। Prashnawali दस दशमलव पाँच। एक, समकोण Tribhuj पी क्यू आर की रचना कीजिए जहां एम कोण क्यू बराबर नब्बे डिग्री, क्यू आर बराबर आठ सेंटीमीटर और पी आर बराबर दस सेंटीमीटर है। दो, एक समकोण Tribhuj की रचना कीजिए जिसका कर्ण छह सेंटीमीटर लंबा है और एक पाद चार सेंटीमीटर लंबा है। तीन, एक समद्विबाहु समकोण Tribhuj ए बी सी की रचना कीजिए जहां एम कोण ए सी बी बराबर नब्बे डिग्री है और ए सी बराबर छह सेंटीमीटर है। विविध प्रश्न। नीचे कुछ त्रिभुजों की भुजाओं और कोणों के माप दिए गए हैं। इनमें से उनकी पहचान कीजिए जिनकी रचना नहीं की जा सकती तथा यह भी बताइए कि आप इनकी रचना क्यों नहीं कर सकते। शेष त्रिभुजों की रचना कीजिए। Tribhuj दिए हुए माप। एक, Tribhuj ए बी सी, एम कोण ए बराबर पिचासी डिग्री, एम कोण बी बराबर एक सौ पंद्रह डिग्री, ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर। दो, Tribhuj पी क्यू आर, एम कोण क्यू बराबर तीस डिग्री, एम कोण आर बराबर साठ डिग्री, क्यू आर बराबर चार दशमलव सात सेंटीमीटर। तीन, Tribhuj ए बी सी, एम कोण ए बराबर सत्तर डिग्री, एम कोण बी बराबर पचास डिग्री, ए सी बराबर तीन सेंटीमीटर। चार, Tribhuj एल एम एन, एम कोण एल बराबर साठ डिग्री, एम कोण एन बराबर एक सौ बीस डिग्री, एल एम बराबर पाँच सेंटीमीटर। पाँच, Tribhuj ए बी सी, बी सी बराबर दो सेंटीमीटर, ए बी बराबर चार सेंटीमीटर, ए सी बराबर दो सेंटीमीटर। छः, Tribhuj पी क्यू आर, पी क्यू बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, क्यू आर बराबर चार सेंटीमीटर, पी आर बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर।
सात, Tribhuj X Y Z, X Y बराबर तीन सेंटीमीटर, वाई जेड बराबर चार सेंटीमीटर, एक्स जेड बराबर पाँच सेंटीमीटर। आठ, Tribhuj D E F, D E बराबर चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ई एफ बराबर पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर, डी एफ बराबर चार सेंटीमीटर। हमने क्या चर्चा की? इस अध्याय में हमने Paimana यानी रूलर और प्रकार की कुछ रचनाओं की विधियों का अध्ययन किया है। एक, एक दी हुई Rekha और ऐसे बिंदु के लिए जो इस Rekha पर स्थित नहीं है, हमने तिर्यक छेदी Rekha आकृति में Rekha के समांतर एक Rekha खींचने के लिए समान एकांतर कोणों की अवधारणा का उपयोग किया है। इस रचना के लिए हम समान संगत कोणों की अवधारणा का उपयोग भी कर सकते हैं। दो, त्रिभुजों की सर्वांग समता की संकल्पना का अप्रत्यक्ष रूप से उपयोग करते हुए हमने Tribhuj की रचना की विधि का अध्ययन किया है। इस अध्याय में निम्नलिखित उदाहरणों की चर्चा की गई है। एक, एस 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 Tribhuj की तीन भुजाओं की लंबाई दी हुई है। दो, एस ए एस किन्हीं दो भुजाओं की लंबाई और इन भुजाओं के मध्य स्थित कोण का माप दिया हुआ है। तीन, ए एस ए दो कोणों के माप और इनके मध्य स्थित भुजा की लंबाई दी हुई है। चार, आर एच एस समकोण Tribhuj के कर्ण एवं एक पाद की लंबाई दी हुई है। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.